नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel PSC study channel में। दोस्तों, यदि आपने अभी तक PSC STUDY CHANNEL को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले PSC STUDY CHANNEL को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। धन्यवाद दोस्तों। दोस्तों आज हम जो है इस वीडियो के अंतर्गत जो है पृथ्वी की सतह पर सात महाद्वीप पाए जाते हैं। उन सातों महाद्वीपों के जो सबसे ऊंचे पर्वत शिखर है हम उनकी चर्चा करेंगे। सात महाद्वीप में जो है एशिया महाद्वीप, यूरोप महाद्वीप, अफ्रीका महाद्वीप और उत्तर अमेरिका महाद्वीप, दक्षिण अमेरिका महाद्वीप, ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप और अंटार्कटिका महाद्वीप। इन सातों महाद्वीपों के जो सबसे ऊंचे पर्वत शिखर है उनकी हम चर्चा करेंगे और हम देखेंगे कि वह पर्वत शिखर उस महाद्वीप के किस भाग में स्थित है और किस देश में स्थित है और कौन से महाद्वीप का कौन सा पर्वत शिखर है। तो आप जो है वीडियो के अंत तक बने रहिए ताकि आप जो है उन सातों महाद्वीपों के सबसे ऊंचे पर्वत शिखर या सबसे ऊंची पर्वत चोटी के बारे में जान सकेंगे। तो दोस्तों सबसे पहले हम शुरू करते हैं एशिया महाद्वीप से कि एशिया महाद्वीप का सबसे ऊंचा पर्वत शिखर कौन सा है। तो दोस्तों आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रहा होगा एशिया महाद्वीप का सबसे ऊंचा पर्वत शिखर जो है माउंट एवरेस्ट है। तो आपको याद रखना है एशिया महाद्वीप का सबसे ऊंचा पर्वत शिखर माउंट एवरेस्ट है। माउंट एवरेस्ट जो है दोस्तों एशिया महाद्वीप का ही नहीं बल्कि पृथ्वी का सबसे ऊंचा पर्वत शिखर है। अर्थात पृथ्वी की सबसे ऊंची पर्वत चोटी या पृथ्वी का सबसे ऊंचा पर्वत शिखर जो है माउंट एवरेस्ट है। माउंट एवरेस्ट की जो है दोस्तों पहले ऊंचाई 8848 मीटर थी, लेकिन हाल ही में जो है नेपाल ने जो है चीन के साथ मिलकर जो है माउंट एवरेस्ट की ऊंचाई का पुनः मापन किया और पाया कि माउंट एवरेस्ट की ऊंचाई में जो है पॉइंट एट सिक्स मीटर की जो है वृद्धि हो गई है। इसीलिए जो है माउंट एवरेस्ट की अब नई ऊंचाई जो है आठ हज़ार आठ सौ अड़तालीस पॉइंट एट सिक्स मीटर है। तो आपको जो है दोस्तों ये याद भी रखना है क्योंकि ये हाल ही में अपडेट हुई है, तो इसलिए आपको याद रखना है माउंट एवरेस्ट के सबसे ऊंच, सबसे ऊंच जो ऊंचाई है वह आठ हज़ार आठ सौ अड़तालीस पॉइंट एट सिक्स मीटर है। आपको जो है दोस्तों एक स्क्रीन पर चित्र भी दिखाई दे रहा होगा, ये माउंट एवरेस्ट का चित्र है जो कि एशिया महाद्वीप का सबसे ऊंचा पर्वत शिखर भी है। एशिया महाद्वीप का सबसे ऊंचा पर्वत शिखर माउंट एवरेस्ट जो है इस प्रकार से दिखाई देता है दोस्तों। अगर हम इसको जूम करके देखें तो आपको दिखाई दे रहा होगा ये माउंट एवरेस्ट है, यह एशिया महाद्वीप का सबसे ऊंचा पर्वत शिखर है। दोस्तों अब हम देखते हैं कि माउंट एवरेस्ट जो है मैप में, मैप की सहायता से हम देखते हैं कि यह कहाँ पर स्थित है। तो दोस्तों मैप आपके सामने दिख रहा होगा, यह गूगल मैप है दोस्तों। गूगल मैप में जो है आपको यहाँ नेपाल दिखाई दे रहा होगा और ये भारत का एक राज्य सिक्किम और इधर भूटान देश है और इधर जो है दोस्तों चीन और तिब्बत स्थित है और इधर भारत का राज्य है उत्तर प्रदेश। तो दोस्तों नेपाल में ही जो है, नेपाल के उत्तरी हिस्से में जो है माउंट एवरेस्ट स्थित है और इस प्रकार हिमालय पर्वत श्रेणी का हिस्सा है दोस्तों माउंट एवरेस्ट, जो कि इसकी नई ऊंचाई आठ हज़ार आठ सौ अड़तालीस पॉइंट एट सिक्स मीटर है। तो दोस्तों आपको याद रखना है माउंट एवरेस्ट कहाँ पर स्थित है, नेपाल में स्थित है। हालांकि यह नेपाल और तिब्बत की सीमा पर स्थित है, परंतु माउंट एवरेस्ट का जो पर्वत शिखर है वह नेपाल के अंतर्गत आता है। किसके अंतर्गत आता है दोस्तों? नेपाल के अंतर्गत आता है। अब हम माउंट एवरेस्ट के बारे में कुछ महत्वपूर्ण तथ्यों के बारे में चर्चा करते हैं। तो दोस्तों आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रहा होगा, यह माउंट एवरेस्ट जो है दोस्तों नेपाल में स्थित है और यह हिमालय पर्वत श्रेणी का हिस्सा है। नेपाल में नेपाल में जो है माउंट एवरेस्ट को जो है सागर माता अथवा ब्रह्मांड की देवी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? सागर माता अथवा ब्रह्मांड की माता कहा जाता है। और तिब्बत में इसे कोमोलंगमा अथवा बर्फ की देवी भी कहा जाता है। तो आपको याद रखना है कि ब्रह्मांड की माता के नाम से कौन सा पर्वत शिखर है, तो ब्रह्मांड की माता के नाम से जो है माउंट एवरेस्ट पर्वत शिखर है। वहीं आपको याद रखना है बर्फ की देवी के नाम से कौन सा पर्वत शिखर है, तो बर्फ की देवी के नाम से जो है माउंट एवरेस्ट को जाना जाता है, जो कि तिब्बत में स्थित है। इसका नाम जो है दोस्तों भारत के तत्कालीन महासर्वेक्षक सर जॉर्ज एवरेस्ट के नाम पर पड़ा था, जो कि 1830 ईस्वी से 1843 में जो है भारत के महासर्वेक्षक थे, अर्थात भारत का सर्वेक्षण करने वाले, यानी कि भारत के जो है किस भाग पर कौन सी स्थलाकृति स्थित है उनका सर्वेक्षण करने के लिए एक महासर्वेक्षक होता था, जो 1830 से 1843 के मध्य सन सर जॉर्ज एवरेस्ट थे। और सर जॉर्ज एवरेस्ट ने के नाम पर ही जो है माउंट एवरेस्ट का नाम क्या रखा गया, माउंट एवरेस्ट रखा गया। तो आपको ये भी याद रखना है। इसके अलावा जो है दोस्तों सबसे पहले माउंट एवरेस्ट पर जो है तेंजिंग नॉर्गे और न्यूजीलैंड के एक पर्वतारोही थे एडमंड हिलेरी, इनके द्वारा जो है उन्नीस सौ तिरपन में जो है ये सबसे पहले माउंट एवरेस्ट की चोटी पर पहुँचे थे। तो आपको याद रखना है कि माउंट एवरेस्ट पर्वत शिखर पर पहुँचने वाले सबसे पहले पहुँचने वाले व्यक्ति कौन थे, तो एडमंड हिलेरी जो कि न्यूजीलैंड के निवासी थे और तेंजिंग नॉर्गे जो कि नेपाल के निवासी थे। दोनों ही मिलकर जो है सबसे पहले माउंट एवरेस्ट पर्वत शिखर पर इन्होंने सफलतापूर्वक चढ़ाई की थी। तो दोस्तों ये हमने एशिया महाद्वीप का सबसे ऊंचा पर्वत शिखर माउंट एवरेस्ट के बारे में चर्चा कर ली है। अब हम देखते हैं अफ्रीका महाद्वीप का सबसे ऊंचा पर्वत शिखर। तो दोस्तों आपको जो है अफ्रीका महाद्वीप का सबसे ऊंचा पर्वत शिखर दिखाई दे रहा होगा। अफ्रीका महाद्वीप का सबसे ऊंचा पर्वत शिखर जो है माउंट किलिमंजारो है, जिसकी ऊंचाई जो है दोस्तों समुद्र तल से पाँच हजार आठ सौ पिचानवे मीटर है। दोस्तों समुद्र तल से किसी भी पर्वत शिखर की ऊंचाई का मापन इसलिए किया जाता है क्योंकि समुद्र की सतह जो होती है पृथ्वी पर जो है समुद्र का तल यानी कि समुद्र की जो पानी की सतह होती है वह एक समान होती है, कहीं पर भी जो है दोस्तों ऊपर नीचे नहीं होती है। हालाँकि ज्वार, ज्वार भाटा के कारण समुद्र की सतह ऊपर नीचे हो जाती है, लेकिन ऐसा माना जाता है कि समुद्र की सतह जो है पृथ्वी पर एक समान है, इसीलिए पृथ्वी के सभी उच्चावचों का जो ऊंचाई का मापन किया जाता है वह समुद्र की सतह से ही किया जाता है। तो आपको याद रखना है अफ्रीका महाद्वीप का सबसे ऊंचा पर्वत शिखर माउंट किलिमंजारो है, इसकी समुद्र तल से ऊंचाई पाँच हजार आठ सौ पिचानवे मीटर है। दोस्तों आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रहा होगा ये पूरा जो है माउंट किलिमंजारो है, जो कि एक ज्वालामुखी क्रिया के फलस्वरूप बना हुआ पर्वत शिखर है। तो आपको याद भी रखना है कि माउंट किलिमंजारो का निर्माण ज्वालामुखी उद्भेदन के फलस्वरूप हुआ था। और आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा होगा Mount Kilimanjaro volcano in Tanzania. तो ये जो है अफ्रीका महाद्वीप के तंजानिया में स्थित है। अगर मैप की सहायता से हम देखें कि अफ्रीका महाद्वीप में जो है माउंट किलिमंजारो कहाँ पर स्थित है, अगर मैप की सहायता से देखें दोस्तों तो मैप में जो है आपको ये अफ्रीका महाद्वीप दिखाई दे रहा होगा दोस्तों, और अफ्रीका महाद्वीप का ये एक देश है तंजानिया देश, और यहाँ पर जो है दोस्तों हिंद महासागर स्थित है। कहाँ, कौन सा महासागर स्थित है? हिंद महासागर से लगा हुआ देश है दोस्तों एक तंजानिया देश, और तंजानिया के ही जो है दोस्तों यहाँ पर जो है उत्तरी हिस्से में जो है माउंट किलिमंजारो पर्वत शिखर स्थित है। तो आपको याद रखना है कि माउंट किलिमंजारो पर्वत शिखर किस देश में स्थित है? तो अफ्रीका के, अफ्रीका महाद्वीप के तंजानिया देश में स्थित है। कहाँ स्थित है दोस्तों? अफ्रीका महाद्वीप के तंजानिया देश में स्थित है माउंट किलिमंजारो पर्वत, जो कि अफ्रीका महाद्वीप का सबसे ऊंचा पर्वत शिखर है। इसके अलावा जो है दोस्तों हम किलिमंजारो के बारे में कुछ तथ्यों के बारे में चर्चा करते हैं। यह अफ्रीका महाद्वीप के तंजानिया में स्थित है। कहाँ स्थित है दोस्तों? अफ्रीका महाद्वीप के तंजानिया में स्थित है। यह एक मृत ज्वालामुखी का उदाहरण है। मृत ज्वालामुखी का अर्थ, अर्थ होता है दोस्तों ऐसा ज्वालामुखी जिसका भूतकाल में अर्थात अतीत में जो है उसका ज्वालामुखी उद्भेदन हो चुका है, लेकिन अब जो है वहाँ पर ज्वालामुखी उद्भेदन की कोई संभावना नजर नहीं आती है, अर्थात वह ज्वालामुखी कैसा हो गया है, मृत हो चुका है। तो उसी मृत ज्वालामुखी का उदाहरण है माउंट किलिमंजारो पर्वत, जो कि अफ्रीका महाद्वीप का सबसे ऊंचा पर्वत शिखर है। इसके तीन ज्वालामुखी शंकु भी है, अर्थात तीन ज्वालामुखी शंकु अर्थात जिनसे कभी ज्वालामुखी का उद्भेदन हुआ था, उन तीनों ज्वालामुखी शंकुओं के नाम भी रख रखे हैं, कीबो, मवेंजी और शीरा। कौन कौन से? तो आपको याद रखना है कीबो, मवेंजी, शीरा जो है किस ज्वालामुखी शंकु, किस ज्वालामुखी पर्वत के जो है शंकु है। तो माउंट किलिमंजारो के जो है कीबो, मवेंजी, ज्वाला, शीरा जो है ज्वालामुखी शंकु है। अगर एग्जाम में ऐसा प्रश्न देखने को मिले तो आपको याद रखना है कीबो, मवेंजी, शीरा जो है किसके ज्वालामुखी शंकु है, तो माउंट किलिमंजारो के ज्वालामुखी शंकु है। किलिमंजारो पर्वत जो है दोस्तों दुनिया का सबसे ऊंचा मुक्त खड़ा पर्वत भी है, लेकिन अभी हमें हमने देखा था कि आ, माउंट एवरेस्ट जो है पृथ्वी का सबसे ऊंचा पर्वत शिखर है, लेकिन यहाँ पर हमें हमने दे रखा है कि दुनिया का सबसे ऊंचा मुक्त खड़ा पर्वत जो है किलिमंजारो है। किलिमंजारो इसलिए मुक्त ऊंचा खड़ा पर्वत है दोस्तों क्योंकि यह किसी पर्वत श्रेणी का हिस्सा नहीं है। इससे इसके अलावा जब हम जितने भी पर्वत शिखर देखेंगे, जैसे माउंट एवरेस्ट है और भी महाद्वीपों के जो सबसे ऊंचे पर्वत शिखर देखेंगे, वह किसी न किसी पर्वत श्रेणी का हिस्सा है। लेकिन माउंट किलिमंजारो जो है स्वतंत्र रूप से खड़ा ऊंचा पर्वत है, यानी कि ऊंचा मुक्त खड़ा पर्वत है, क्योंकि इसका निर्माण जो है ज्वालामुखी क्रिया के फलस्वरूप हुआ है, यानी कि ज्वालामुखी विस्फोट हुआ था और ज्वालामुखी विस्फोट के फलस्वरूप जो है उसकी ऊंचाई में धीरे धीरे वृद्धि होती गई और वह अफ्रीका महाद्वीप का सबसे ऊंचा पर्वत शिखर बन गया माउंट किलिमंजारो। इसीलिए माउंट किलिमंजारो जो है दोस्तों दुनिया का सबसे ऊंचा मुक्त खड़ा पर्वत भी है। ये हमने माउंट किलिमंजारो के बारे में चर्चा कर ली है। अब हम बात करते हैं दोस्तों उत्तर अमेरिका महाद्वीप का सबसे ऊंचा पर्वत शिखर की, कि उत्तर अमेरिका महाद्वीप का सबसे ऊंचा पर्वत शिखर कौन सा है। तो दोस्तों आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रहा होगा उत्तर अमेरिका महाद्वीप का जो सबसे ऊंचा पर्वत शिखर है वह माउंट देनाली या माउंट मैकिन्ले। पहले जो है दोस्तों इसे माउंट मैकिन्ले कहा जाता था, लेकिन अब इसका नाम जो है माउंट देलानी देनाली प्रचलन में है। तो आपको याद रखना है कि माउंट देनाली जो है किस महाद्वीप का सबसे ऊंचा पर्वत शिखर है। तो दोस्तों उत्तर अमेरिका महाद्वीप का सबसे ऊंचा पर्वत शिखर माउंट देनाली है। इसका पहले का नाम जो है माउंट मैकिन्ले कहा जाता था। देनाली जो है दोस्तों माउंटेन इन अलास्का यानी कि अमेरिका, यानी कि संयुक्त राज्य अमेरिका जो अमेरिका का एक राज्य है अलास्का। तो अलास्का में जो है यह माउंट देनाली या माउंट मैकिनले पर्वत शिखर है और इसकी समुद्र तल से जो ऊंचाई है वह है छः हज़ार एक सौ चौरानवे मीटर। अगर मैप की सहायता से हम देखें कि मैप में जो है माउंट देनाली या माउंट मैकिनले पर्वत जो है कहाँ पर स्थित है, तो दोस्तों आपको जो है यह मैप दिखाई दे रहा होगा, गूगल मैप है। यहाँ पर जो है दोस्तों कनाडा देश स्थित है। कौन सा है? उत्तर अमेरिका में कनाडा देश स्थित है। और वहीं पर कनाडा के दक्षिण में जो है दोस्तों यूएसए यानी कि संयुक्त राज्य अमेरिका, जिसे हम अमेरिका के नाम से जानते हैं, यूएसए स्थित है। और यूएसए का ही वहीं एक राज्य है दोस्तों इस जिसे अलास्का कहा जाता है। क्या कहा जाता है? अलास्का। अलास्का जो है संयुक्त राज्य अमेरिका का एक राज्य है, यानी कि एक प्रांत है, अमेरिका का ही एक हिस्सा है। और अमेरिका के ही इस हिस्से यानी कि अलास्का में जो है माउंट देनाली या माउंट मैकिनले सबसे ऊंचा पर्वत शिखर यहाँ पर स्थित है। तो आपको याद रखना है दोस्तों कि माउंट मैकिनले या देनाली जो है उत्तर अमेरिका महाद्वीप का सबसे ऊंचा पर्वत शिखर है, जो कि यूएसए संयुक्त राज्य अमेरिका के जो है अलास्का राज्य में स्थित है। इसकी जो ऊंचाई है दोस्तों समुद्र तल से, वो हमने देखी है कि माउंट मैकिनले या अलास्का की जो समुद्र तल से ऊंचाई है दोस्तों वह है छः हज़ार एक सौ चौरानवे मीटर। ये भी आपको याद रखना है। इसके अलावा दोस्तों हम माउंट मैकिनले या अलास्का माउंट मैकिनले या देनाली के बारे में जो है कुछ तथ्यों के बारे में चर्चा करते हैं। आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रहा होगा, यह संयुक्त राज्य अमेरिका के अलास्का राज्य में स्थित है, अभी हमने देखा था। और दोस्तों यह रॉकी पर्वत की जो है, रॉकी पर्वत जो कि एक नवीन वलित पर्वत का उदाहरण है, जिस प्रकार से हिमालय भी एक नवीन वलित पर्वत का उदाहरण है, तो रॉकी पर्वत भी जो कि उत्तर अमेरिका महाद्वीप के पश्चिमी भाग में यानी कि अलास्का से जो है मेक्सिको तक फैला हुआ एक पर्वत शिखर पर्वत श्रेणी है दोस्तों रॉकी पर्वत। रॉकी पर्वत में ही जो है अलास्का पर्वत श्रेणी है, अलास्का पर्वत श्रेणी का जो है हिस्सा है दोस्तों माउंट मैकिनले या देनाली। तो आपको याद रखना है किसका हिस्सा है, अलास्का पर्वत श्रेणी का हिस्सा है। अलास्का पर्वत श्रेणी जो है रॉकी पर्वत का ही एक हिस्सा है। रॉकी पर्वत जो है नवीन वलित पर्वत का उदाहरण है, जो कि उत्तर अमेरिका महाद्वीप का जो पश्चिमी हिस्सा है वहां पर जो है अलास्का से लेकर माउंट जो मेक्सिको जो देश है वहां तक फैला हुआ है रॉकी पर्वत। अब हम देखते हैं दोस्तों दक्षिण अमेरिका महाद्वीप का सबसे ऊंचा। अब जो है दोस्तों हम दक्षिण अमेरिका महाद्वीप के सबसे ऊंचे पर्वत शिखर की चर्चा करते हैं। दक्षिण अमेरिका महाद्वीप का जो सबसे ऊंचा पर्वत शिखर है वह है माउंट एकांकागुआ। और माउंट एकांकागुआ की समुद्र तल से जो ऊंचाई है वह है 6960 मीटर। आपको जो है दोस्तों आपकी स्क्रीन पर एक चित्र भी दिखाई दे रहा होगा, ये माउंट एकांकागुआ है जो कि अर्जेंटीना देश में स्थित है। दक्षिण अमेरिका महाद्वीप का एक देश है। कौन सा देश है दोस्तों? दक्षिण अमेरिका महाद्वीप का अर्जेंटीना एक देश है और अर्जेंटीना में ही जो है माउंट एकांकागुआ स्थित है, जो कि दक्षिण अमेरिका महाद्वीप का सबसे ऊंचा पर्वत शिखर है। तो आपको याद रखना है दक्षिण अमेरिका महाद्वीप का सबसे ऊंचा पर्वत शिखर कौन सा शिखर कौन सा है या सबसे ऊंची पर्वत चोटी दक्षिण अमेरिका महाद्वीप की माउंट एकांकागुआ है, जिसकी समुद्र तल से ऊंचाई 6960 मीटर है। अगर हम इसे मैप की सहायता से देखें कि मैप की सहायता से देखते हैं कि दक्षिण अमेरिका महाद्वीप में जो है एकांकागुआ कहाँ पर स्थित है, तो दोस्तों दक्षिण अमेरिका महाद्वीप में यहाँ पर आपको एक देश दिखाई दे रहा होगा, चिली देश है दोस्तों, और यहाँ पर आपको एक देश दिखाई दे रहा होगा अर्जेंटीना। अर्जेंटीना और चिली की अर्जेंटीना और चिली की ही सीमा पर जो है माउंट एकांकागुआ जो है यह पर्वत शिखर स्थित है। लेकिन दोस्तों यह पर्वत चोटी जो है अर्जेंटीना देश के अंतर्गत आती है। तो आपको याद रखना है कि माउंट एकांकागुआ जो है कहाँ पर स्थित है। माउंट एकांकागुआ जो है जो है दक्षिण अमेरिका महाद्वीप के अर्जेंटीना देश में स्थित है। किस देश में स्थित है? अर्जेंटीना देश में स्थित है माउंट अकांकागुआ। अब दो, दो जो है दोस्तों हम माउंट एकांकागुआ के बारे में कुछ तथ्यों के बारे में चर्चा करते हैं। माउंट एकांकागुआ जो है दोस्तों यह दक्षिण अमेरिका महाद्वीप का सबसे ऊंचा पर्वत शिखर है और यह शिखर जो है चिली और अर्जेंटीना देशों की सीमा पर स्थित है, परंतु इसका शिखर जो है अर्जेंटीना में स्थित है। और यह नवीन वलित पर्वत जो है एंडीज पर्वतमाला का सबसे ऊंचा पर्वत शिखर है। जिस प्रकार हमने देखा था कि उत्तर अमेरिका महाद्वीप के पश्चिम में जो है एक पर्वत शिखर है रॉकी पर्वत, सॉरी एक पर्वत है रॉकी पर्वत। उसी प्रकार से जो है दोस्तों दक्षिण अमेरिका महाद्वीप में भी जो है पूरे दक्षिण अमेरिका महाद्वीप के पश्चिमी हिस्से में एक पर्वत श्रेणी फैली हुई है जिसे एंडीज पर्वतमाला कहा जाता है। एंडीज पर्वतमाला जो है दोस्तों यह भी नवीन वलित पर्वत का ही उदाहरण है एंडीज पर्वत। और इसी एंडीज पर्वत पर जो है माउंट एकांकागुआ अर्जेंटीना देश में स्थित है और यह एशिया के बाहर सबसे ऊंचा पर्वत शिखर है। दोस्तों आपको अच्छी तरह से याद रखना है कि दुनिया के सबसे ज़्यादा ऊंचे पर्वत शिखर जो हैं यानी कि पृथ्वी के सबसे ऊंचे पर्वत शिखर जो हैं एशिया महाद्वीप के अंतर्गत ही पाए जाते हैं, हिमालय पर्वत श्रेणी में पाए जाते हैं। लेकिन दोस्तों अगर एशिया महाद्वीप के अलावा जो है पृथ्वी का सबसे ऊंचा पर्वत शिखर पूछे तो एशिया महाद्वीप के अलावा सबसे ऊंचा पर्वत शिखर जो है माउंट एकांकागुआ है। ये आपको अच्छी तरह से याद रखना है। अगर एशिया महाद्वीप को हटा दिया जाए, बाकी छह महाद्वीप उत्तर अमेरिका, यूरोप, अफ्रीका महाद्वीप और दक्षिण अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया और अर्जेंट अंटार्कटिका महाद्वीप, इन सभी छह महाद्वीपों में जो सबसे ऊंचा पर्वत शिखर रहेगा वह माउंट एकांकागुआ रहेगा। यह एशिया के बाहर सबसे ऊंचा पर्वत शिखर है। कौन सा? माउंट एकांकागुआ। तो दोस्तों ये हमने देख लिया उत्तर अमेरिका दक्षिण अमेरिका महाद्वीप का सबसे ऊंचा पर्वत शिखर माउंट एकांकागुआ। अब हम बात करते हैं दोस्तों यूरोप महाद्वीप का सबसे ऊंचा पर्वत शिखर की, कि यूरोप महाद्वीप का सबसे ऊंचा पर्वत शिखर कौन सा है। तो दोस्तों यूरोप महाद्वीप का सबसे ऊंचा पर्वत शिखर माउंट एल्ब्रूस है और माउंट एल्ब्रूस की समुद्र तल से ऊंचाई पाँच हजार छह सौ बयालीस मीटर है। आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रहा होगा, चित्र में दिखाई दे रहा होगा, यह है माउंट एल्ब्रूस जो कि रूस में स्थित है। कहाँ स्थित है दोस्तों? रूस में स्थित है। हम इसके बारे में जो है कुछ तथ्यों के बारे में चर्चा कर लेते हैं कि यह रूस में स्थित है। कहाँ स्थित है दोस्तों? रूस में स्थित है। अभी मैप की सहायता से हम देखेंगे कि रूस के किस भाग में स्थित है। तो दोस्तों रूस के जो है दक्षिणी भाग में स्थित है और यह कोकेसस पर्वतमाला का एक हिस्सा है। कौन सा? Mount Elbrus. माउंट एल्ब्रूस जो है यूरोप महाद्वीप का सबसे ऊंचा पर्वत शिखर है और इसकी समुद्र तल से जो है दोस्तों ऊंचाई भी हमने देखी थी पाँच हजार छह सौ बयालीस मीटर इसकी समुद्र तल से ऊंचाई है। तो आपको याद रखना है यूरोप महाद्वीप का सबसे ऊंचा पर्वत शिखर माउंट एल्ब्रूस है और यह रूस में स्थित है और कोकेसस पर्वतमाला का हिस्सा है। अगर गूगल मैप की सहायता से देखें तो दोस्तों गूगल मैप में जो है आपको ये यूरोप महाद्वीप दिखाई दे रहा होगा। ये वाला जो महाद्वीप है दोस्तों ये यूरोप महाद्वीप है और इधर का जो महाद्वीप है दोस्तों ये एशिया महाद्वीप है। कौन सा महाद्वीप है? एशिया महाद्वीप है। और यूरोप और एशिया महाद्वीप में ही जो है दोस्तों एक देश स्थित है जिसे रूस कहा जाता है। क्या कहा जाता है? रूस देश एशिया महाद्वीप में भी स्थित है और यूरोप महाद्वीप में भी स्थित है। तो यूरोप महाद्वीप में जो रूस का हिस्सा है वहीं पर जो है माउंट एल्ब्रूस स्थित है। आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रहा होगा। एक और जो है ब्लैक सागर, ब्लैक सी यानी कि काला सागर है और इधर जो है कैस्पियन सागर है। ये वाला जो सागर है दोस्तों ये कैस्पियन सागर है जो कि दुनिया पृथ्वी की सबसे बड़ी झील भी है और इन दोनों के ही मध्य जो है रूस में जो है माउंट एल्ब्रूस जो है यूरोप महाद्वीप का सबसे ऊंचा पर्वत शिखर है। आपको यहाँ दिखाई दे रहा होगा Mount Elbrus peak in Russia. अगर इसको जूम करके देखा जाए दोस्तों तो जूम करने पर जो है आपको दिखाई दे रहा होगा यह जो है दोस्तों यहाँ पर जो है एक पर्वत शिखर फैला हुआ है, सॉरी एक पर्वत श्रेणी फैली हुई है कोकेसस पर्वतमाला। और कोकेसस पर्वतमाला में ही जो है दोस्तों माउंट एल्ब्रूस जो कि यूरोप महाद्वीप का सबसे ऊंचा पर्वत शिखर है यह यहाँ पर स्थित है। कौन से देश में स्थित है दोस्तों? तो रूस देश में जो है माउंट एल्ब्रूस स्थित है। यह तो जो है दोस्तों हमने यूरोप महाद्वीप का सबसे ऊंचा पर्वत शिखर है उसके बारे में। अब हम बात करते हैं दोस्तों ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप के सबसे ऊंचे पर्वत शिखर की। तो दोस्तों ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप का जो सबसे ऊंचा पर्वत शिखर है वह है माउंट कोस्कियुस्को। माउंट कोस्कियुस्को जो है ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप का सबसे ऊंचा पर्वत शिखर है और इसकी समुद्र तल से जो ऊंचाई है वह है 2228 मीटर, जबकि कुछ स्रोतों में जैसे कि ऑक्सफोर्ड का एटलस है उसमें माउंट एवरेस्ट की ऊंचाई 2230 मीटर भी दे रखी है। तो आपको दोनों ही याद रखना है, 2228 मीटर और 2230 मीटर भी अगर ऑप्शन में आपको मिले तो यह भी जो है माउंट कोस्कियुस्को की सबसे जो है ऊंचाई है समुद्र तल से। आपको जो है स्क्रीन पर एक चित्र दिखाई दे रहा होगा। तो दोस्तों ये माउंट कोस्कियुस्को का जो है चित्र है। माउंट कोस्कियुस्को जो है इस प्रकार से दिखाई देता है। यह ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप का सबसे सबसे ऊंचा पर्वत शिखर है। दोस्तों अब हम जो है गूगल मैप की सहायता से देखते हैं कि ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप जो है का सबसे ऊंचा पर्वत शिखर माउंट कोस्कियुस्को जो है ऑस्ट्रेलिया के किस भाग में स्थित है, ऑस्ट्रेलिया देश में स्थित है और किस भाग में स्थित है और कहाँ पर स्थित है। तो दोस्तों माउंट कोस्कियुस्को जो है वह ऑस्ट्रेलिया के न्यू साउथ वेल्स प्रांत में स्थित है। कहाँ पर स्थित है? ऑस्ट्रेलिया के जो है दक्षिण पूर्व में एक प्रांत है, एक राज्य है जिसका नाम है New South Wales. New South Wales प्रांत में ऑस्ट्रेलिया देश के जो है माउंट कोस्कियुस्को स्थित है और यह पर्वत शिखर जो है ग्रेट डिवाइडिंग पर्वत श्रेणी का हिस्सा है। किसका हिस्सा है? ग्रेट डिवाइडिंग पर्वत श्रेणी का हिस्सा है। इसे हम जो है दोस्तों मैप की सहायता से समझते हैं। सबसे पहले आप ये याद रख लीजिए कि ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप के जो है ऑस्ट्रेलिया देश में जो है न्यू साउथ वेल्स प्रांत में माउंट कोस्कियुस्को स्थित है, जो कि ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप का सबसे ऊंचा पर्वत शिखर भी है। यह पर्वत शिखर जो है ग्रेट डिवाइडिंग पर्वत श्रेणी का हिस्सा है। किसका हिस्सा है दोस्तों? ग्रेट डिवाइडिंग पर्वत श्रेणी का हिस्सा है। अगर हम इसे जो है दोस्तों गूगल मैप की सहायता से देखें तो गूगल मैप पर जो है आपको यह ऑस्ट्रेलिया देश दिखाई दे रहा होगा। तो दोस्तों ये जो है ऑस्ट्रेलिया देश स्थित है और ऑस्ट्रेलिया का एक प्रांत है न्यू साउथ वेल्स प्रांत, और न्यू साउथ वेल्स प्रांत के जो है दक्षिण पूर्वी हिस्से में जो है माउंट कोस्कियुस्को स्थित है। और ऑस्ट्रेलिया के ही पूर्वी हिस्से में जो है दोस्तों इस प्रकार से एक पर्वत शिखर, एक पर्वत श्रेणी फैली हुई है जिसे ग्रेट डिवाइडिंग रेंज कहा जाता है। यह जो है ग्रेट डिवाइडिंग रेंज का ही एक हिस्सा, का हिस्सा है माउंट कोस्कुइस्को। आप यहाँ पर जो है आपको दिखाई दे रहा होगा Mount Kosciuszko mountain in Australia. तो आपको याद रखना है कि माउंट कोस्कुइस्को कहाँ पर स्थित है? ऑस्ट्रेलिया में स्थित है, ऑस्ट्रेलिया के न्यू साउथ वेल्स प्रांत में स्थित है। यह तो जो है दोस्तों हमने ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप का सबसे ऊंचा पर्वत शिखर माउंट कोस्कुइस्को के बारे में चर्चा कर ली। अब जो अब हम जो है दोस्तों हम अंटार्कटिका महाद्वीप के सबसे ऊंचे पर्वत शिखर के बारे में चर्चा करते हैं। तो दोस्तों अंटार्कटिका महाद्वीप का जो सबसे ऊंचा पर्वत शिखर है वह है माउंट विंसन मैसिफ। तो आपको याद रखना है अंटार्कटिका महाद्वीप जो कि पृथ्वी के जो है दक्षिणी ध्रुव पर स्थित है, पृथ्वी और एक पूरा बर्फ से ढका हुआ महाद्वीप है दोस्तों। और इस महाद्वीप पर जो है मनुष्य जीवन, मनुष्य जो है रह नहीं सकता है, क्योंकि मनुष्य के जीवन जीने योग्य परिस्थितियां यहाँ पर नहीं है, क्योंकि यहाँ का तापमान भी बहुत कम है और सूर्य का प्रकाश भी जो है पर्याप्त रूप से नहीं पहुँच पाता है और पूरा वनस्पति से विहीन महाद्वीप है। इसीलिए जो है अंटार्कटिका महाद्वीप पर मनुष्य नहीं रहता है, केवल यहाँ पर जो है वैज्ञानिक अनुसंधान केंद्र केंद्र बने हुए हैं, यानी कि रिसर्च सेंटर बने हुए हैं, जहाँ पर विज्ञान विज्ञान वैज्ञानिक जो है रहकर जो है विभिन्न प्रकार के अनुसंधान कार्य करते हैं। इसीलिए अंटार्कटिका महाद्वीप को विज्ञान को समर्पित महाद्वीप भी कहा गया है। इस महाद्वीप का जो सबसे ऊंचा पर्वत शिखर है वह है विंसन मैसिफ, आपको याद रखना है, जिसकी समुद्र तल से ऊंचाई चार हजार आठ सौ बानवे मीटर है। तो आपको याद रखना है कि अंटार्कटिका महाद्वीप का सबसे ऊंचा पर्वत शिखर विंसन मैसिफ है, जिसकी समुद्र तल से ऊंचाई चार हजार आठ सौ बानवे मीटर है। आपको जो है यहाँ पर स्क्रीन पर एक चित्र भी दिखाई दे रहा होगा। तो दोस्तों ये वाला जो चित्र है विंसन मैसिफ का है। विंसन मैसिफ पर्वत चोटी जो है इस प्रकार से दिखाई देती है, इसे माउंट विंसन भी कहा जाता है। दोस्तों इसके अलावा जो है आपको याद रखना है माउंट विंसन मैसिफ पर जो है सन 2019 में भारत की एक पर्वतारोही है अरुणिमा सिन्हा। अरुणिमा सिन्हा ने जो है माउंट विंसन की सफलतापूर्वक चढ़ाई की थी, जो कि अंटार्कटिका महाद्वीप का सबसे ऊंचा पर्वत शिखर है विंसन मैसिफ। विंसन मैसिफ पर जो है अरुणिमा सिन्हा ने सफलतापूर्वक चढ़ाई की थी और माउंट विंसन पर चढ़ाई करने वाली अरुणिमा सिन्हा जो है दुनिया की पहली दिव्यांग, पहली महिला दिव्यांग पर्वतारोही बन गई है। दोस्तों दुर्भाग्यवश जो है अरुणिमा सिन्हा जो है अपने पैरों से दिव्यांग है, क्योंकि जो है एक एक्सीडेंट में इन्होंने अपने पैर खो दिए थे, इसीलिए जो है यह दिव्यांग है। इन इस दिव्यांगता के बावजूद भी जो है अरुणिमा सिन्हा ने जो है माउंट विंसन मैसिफ जो कि अंटार्कटिका महाद्वीप का सबसे ऊंचा पर्वत शिखर है उसकी जो है सफलतापूर्वक चढ़ाई की थी। कब? 2019 में। और ऐसा करने वाली वह दुनिया की पहली महिला दिव्यांग पर्वतारोही बन गई है। कौन? अरुणिमा सिन्हा। तो आपको याद रखना है कि अरुणिमा सिन्हा ने जो है माउंट विंसन मैसिफ की सफलतापूर्वक चढ़ाई की थी सन 2019 में। तो दोस्तों इसके अलावा अगर हम मैप की सहायता से देखें कि मैप में जो है आपको इस प्रकार से ये पूरा अंटार्कटिका महाद्वीप पूरा सफ़ेद दिखाई दे रहा होगा दोस्तों, क्योंकि यह पूरा बर्फ से घिरा हुआ महाद्वीप है, इसीलिए यहाँ पर मनुष्य नहीं रह सकता है। तो अंटार्कटिका महाद्वीप का इधर आपको थोड़ा सा हिस्सा दिखाई दे रहा होगा, ये दक्षिण अमेरिका महाद्वीप का हिस्सा है और दक्षिण अमेरिका महाद्वीप के ही इस वाले हिस्से से लगा हुआ है अंटार्कटिका महाद्वीप। हालांकि ये दक्षिण अमेरिका महाद्वीप को स्पर्श नहीं करता है, लेकिन दक्षिण अमेरिका महाद्वीप से कुछ ही दूरी पर स्थित है और इस वाले जो क्षेत्र को जो है दोस्तों अंटार्कटिका महाद्वीप का प्रायद्वीपीय हिस्सा कहा जाता है और इसी प्रायद्वीपीय हिस्से से जो है कुछ ही दूरी पर माउंट विंसन मैसिफ जो है स्थित है। तो आपको याद रखना है विंसन मैसिफ जो कि अंटार्कटिका महाद्वीप का सबसे ऊंचा पर्वत शिखर है। तो दोस्तों इस वीडियो के अंतर्गत जो है हमने जो है पृथ्वी पर की सतह पर जो सात महाद्वीप पाए जाते हैं उन सातों महाद्वीपों के सबसे ऊंचे पर्वत शिखर के बारे में चर्चा करी है। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना और कमेंट करके बताना दोस्तों वीडियो आपको कैसा लगा है, लाइक जरूर करना दोस्तों। आज के लिए अलविदा, धन्यवाद।